हेलो दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में काशी हिंदू विश्वविद्यालय, जो कि Banaras Hindu University के नाम से प्रचलित है, उसका एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो में हम लोग कौन से कौन से क्लास के लिए एप्लीकेशन फॉर्म खुला हुआ है, क्या कैसा प्रोसेस है, कब तक हम लोग अप्लाई कर सकते हैं, दैट इज लास्ट डेट कब तक है, कितना इसका चार्ज लगेगा एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करने में और इसका कैसे अप्लाई करेंगे, वो भी हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं आज। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोगों को गूगल क्रोम खोल लेना है। खोलने के बाद B H U online dot in search करने के बाद हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे Banaras Hindu University का एडमिशन सेक्शन पे हम लोग आ चुके हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे रखा हुआ है apply for admission academic session 2023-24। इसमें है undergraduate प्रोग्राम, जो कि क्लास ट्वेल्थ अपेयरिंग कैंडिडेट हो या फिर जो अपियर ऑलरेडी अपियर्ड हो चुका है, जिनका ऑलरेडी वन ईयर का गैप हो चुका है, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। undergraduate प्रोग्राम, जितना भी undergraduate प्रोग्राम है BHU में, उसके लिए आपको अगर आप इंटरेस्टेड हो undergraduate प्रोग्राम के लिए तो आपको ये टेस्ट देना पड़ेगा CUET। उसके बाद क्लास को स्कूल ऑफ एडमिशन 2023 भी खुला हुआ है, जो कि क्लास LKG, नर्सरी 1 और 6 के लिए है। उसके बाद क्लास 9 और 11 के लिए खुला हुआ है school under school entrance test SET 2023-24 के लिए। अब ये लैंग्वेज डिप्लोमा कोर्सेज जो कि लास्ट ईयर का है, तो यहाँ तक आज अभी रिसेंट में ये तीन एडवर्टीजमेंट खुला हुआ है। तो चलिए हम लोग देख सकते हैं, अब इसके बारे में डिस्कस करते हैं, कब क्या अप्लाई कर सकते हैं, क्या कैसा प्रोसेस है। अब undergraduate के लिए डिस्कस किया जाए तो इसका एग्जाम होगा CUET, that is common university entrance test 2023। इसका फॉर्म, इसका एप्लीकेशन फॉर्म कब से कब तक है, तो हम लोग कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं, तो नाइन्थ फरवरी से लेकर ट्वेल्थ मार्च तक हम लोग अप्लाई कर सकते हैं, up to nine P M means evening nine P M तक हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। और इसका पेमेंट जो कि ट्वेल्थ मार्च लास्ट 11:50 PM तक, जो कि रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने का गेटवे आपको क्रेडिट कार्ड से है, डेबिट कार्ड से है, नेट बैंकिंग अथवा यूपीआई, यूपीआई पेमेंट भी आप कर सकते हैं। और फॉर्म भरते वक्त इनकेस कोई मिस्टेक हुआ है तो उसको करेक्शन करने के लिए यहाँ पे डेट दिया गया है फिफ्टीन मार्च से फिफ्टीन मार्च से एटीन्थ मार्च तक। और इसका एग्जामिनेशन कब, सेंटर कहाँ पे एलोकेट किया जाएगा वो थर्टीथ अप्रैल को अनाउंस किया जाएगा। और आप तो सेकेंड वीक ऑफ मई में आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और इनका इसका एग्जाम जो है ना ट्वेंटी फर्स्ट मई को शेड्यूल किया गया है। ये हो गया आपको यूजी के लिए। अब क्लास नर्सरी के लिए हम लोग देखते हैं, एलकेजी के लिए 1 और 6 के लिए, नर्सरी एलकेजी 1 और 6 के लिए central Hindu girls school Varanasi LKG के लिए एलोकेट किया गया है। नर्सरी के लिए आप देख सकते हैं मिर्जापुर। सिमिलरली क्लास 1 के लिए श्री रणवीर संस्कृत विद्यालय Varanasi में है और क्लास 6 के लिए सेंट्रल हिंदू गर्ल्स स्कूल और सेंट्रल हिंदू बॉयज स्कूल के लिए एलोकेट किया गया। अब इसका अवेलेबल फॉर्म कब से खुला हुआ है, तो अवेलेबल फॉर्म आप देख सकते हैं ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी को है और लास्ट कब तक हम लोग अप्लाई कर सकते हैं, तो थर्टीथ मार्च तक अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें भी वही क्राइटेरिया है, अगर फॉर्म फिलअप करते वक्त इनकेस कोई मिस्टेक हो रहा है तो उनको करेक्शन करने के लिए यहाँ पे डेट दिया गया है थर्टी फर्स्ट मार्च से फोर्थ अप्रैल तक हम लोग उसको सुधार कर सकते हैं। सिमिलरली अब इसका एडमिशन कैसा है, क्लास नर्सरी एलकेजी 1 और 6 के लिए एडमिशन प्रोसेस लॉटरी बेसिस पे होने वाला है। सो लॉटरी का date of e lottery and display of main waiting and list notice ये आपको थर्टी ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को अनाउंसमेंट होने वाला है। इसका एडमिशन जो है प्योरली इसका ना एग्जाम होगा ना इंटरव्यू होगा, डायरेक्टली आपको लॉटरी बेसिस पे एडमिशन प्रोवाइड किया जाएगा। और इस ट्वेंटी थर्ड अप्रैल को आपको मेन लिस्ट वेटिंग लिस्ट का नोटिस अनाउंस किया जाएगा। ये हो गया आपको क्लास नर्सरी एलकेजी 1 और 6 के लिए। क्लास 9 के लिए देख करते हैं, क्लास 9 और 11 के लिए आप देखते हैं। क्लास 9 और 11 का जो इंस्टीट्यूट एलोकेट है वो है सेंट्रल हिंदू बॉयज स्कूल और सेंट्रल हिंदू गर्ल्स स्कूल। इसका last date means form available of online application form जो कि ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी को है, से खुल चुका है। आप लोग भी अप्लाई कर सकते हैं, हम लोग आगे डिस्कस करेंगे कैसे अप्लाई करेंगे। इसका लास्ट डेट थर्टी थर्टी मार्च को है और इसका डेट ऑफ करेक्शन वही है, इनके फॉर्म भरते वक्त अगर कोई मिस्टेक हो रहा है तो थर्टी फर्स्ट मार्च से फोर्थ अप्रैल तक हम लोग करेक्शन कर सकते हैं। अब इसका एडमिट कार्ड इश्यूइंग जो ऑनलाइन एडमिट कार्ड इश्यू होने का डेट अनाउंस किया गया है फिफ्टींथ अप्रैल और एग्जामिनेशन डेट भी अनाउंस कर दिया गया है जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। क्लास 9 का है ट्वेंटी सिक्स अप्रैल जो कि 8 बजे से लेकर 10 बजे तक शेड्यूल किया गया है। सिमिलरली क्लास 11 में मैथ्स वालों के लिए ट्वेंटी सेवेंथ अप्रैल सेम टाइमिंग है। क्लास 11 बायोलॉजी वालों के लिए ट्वेंटी एट्थ अप्रैल, Arts वालों के लिए ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल और Commerce वालों के लिए थर्टीथ अप्रैल सेम टाइमिंग पे एलोकेट किया गया है टाइमिंग। अब इनका जो है ना ये डिस्कशन वगैरह ये आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, जैसे कि इनका आंसर की कब अपलोड होगा तो टेंथ मई को आपको आंसर की अपलोड होगा वेबसाइट पे और आप चेक कर सकते हैं कितना क्या कैसा है इसका रिजल्ट वगैरह सब आने वाला है। अब टेंटेटिव डेट्स फॉर काउंसलिंग और उसके बाद एंट्रेंस एग्जाम होने के बाद आपको काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। काउंसलिंग का टेंटेटिवली टेंटेटिवली डेट अनाउंस किया गया है। क्लास अब tentatively means the dates can be alter, means थोड़ा इधर भी हो सकता है थोड़ा आगे भी हो सकता है। तो क्लास 9 के लिए ट्वेंटी सेकेंड जून है, क्लास 11 मैथ्स के लिए twenty third June, twelve sorry eleven biology के लिए ट्वेंटी फोर्थ जून, 11 Arts के लिए ट्वेंटी सिक्स जून और क्लास 11 Commerce के लिए ट्वेंटी सेवन जून। टाइमिंग सबका सेम है 10 से 12 तक।
अब हम लोग डिस्कस करते हैं एप्लीकेशन फॉर्म कैसे ओपन करें। अब जैसे कि हम देख सकते हैं अप्लाई कैसे करेंगे, तो अप्लाई करने के लिए हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं, सपोज मैं क्लास 9 का अप्लाई करके दिखाता हूँ आपको। अप्लाई फॉर क्लास 9 में क्लिक कीजिए। क्लास 9 पे क्लिक करते हुए हम लोगों का दूसरा टैब खुल जाएगा। क्लास खुलने के बाद यहाँ पे अगर आपका पहले से प्रोफाइल क्रिएट हुआ है तो आप साइन इन पे क्लिक कीजिए, नहीं तो आप रजिस्टर योर सेल्फ करेंगे। तो मैं यहाँ पे रजिस्टर योर सेल्फ पे करता हूँ। ये सारा डिटेल यहाँ पे करंट पासवर्ड, कंफर्म पासवर्ड यहाँ पे दिया हुआ है। पासवर्ड का क्राइटेरिया देख सकते हैं आप। Password should contain minimum of 6 alpha numeric character. उसके बाद डेट ऑफ बर्थ रखिए, मेल फादर्स नेम रखिए, एड्रेस आप दे सकते हैं, आप जो आपका जो आधार कार्ड का एड्रेस है मैच होना पड़ा तो। मोबाइल नंबर वही दीजिए जो आपका नंबर, एप्लीकेंट्स का मोबाइल नंबर यहाँ पे देना है। इतना देने के बाद यहाँ पे साइन अप पे क्लिक कीजिए। साइन अप पे क्लिक करने के बाद हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं, please check your email ID and mobile number before confirmation. यदि कोई चेंज करना है तो चेंज कीजिए, नहीं तो आप आगे बढ़िए। कंफर्म करने के बाद हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं the your registration for BHU school admission is accepted. तो हम लोग अब ईमेल आईडी चेक करेंगे। ईमेल आईडी पे एक लिंक गया होगा, तो ईमेल आईडी पे चेक करने के बाद अपना आप अपना चेक कीजिएगा। इनकेस आपको दिखाई नहीं दे रहा है तो आप स्पैम में जाके चेक कीजिए। वो ईमेल आईडी पे एक एक्टिवेशन लिंक सेंड होगा, वो एक्टिवेशन लिंक पे क्लिक करके आप अपना प्रोफाइल एक्टिवेट कीजिए। प्रोफाइल एक्टिवेट करने के बाद हम लोग यहाँ पे साइन इन पे क्लिक करेंगे। साइन इन करने के बाद यहाँ पे मेरा ईमेल आईडी और पासवर्ड रख रहा हूँ। पासवर्ड रखने के बाद एप्लीकेशन फॉर्म में आ रहा हूँ। एप्लीकेशन फॉर्म में आने के बाद यहाँ पे कोर्स टाइप हम सेलेक्ट सेलेक्ट कर रहे हैं स्कूल और क्लास 9 के लिए। Check eligibility, I confirm that I am eligible. अब जनरल के लिए 13 से 15 साल और एस सी एस टी के लिए 13 से 15 साल है। सेम है एड कोर्स। उसके बाद कौन से कैटेगरी में मैं बिलोंग करता हूँ, जनरल में सेलेक्ट करूँगा। आप इन केस अगर आप एस सी है, एस टी है या फिर ओ बी सी है, आप अपने अकॉर्डिंग चूज कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद do you do you claim reservation for economically weaker section, मैं यहाँ यस करता हूँ। आप अपना प्रेफरेंस चूज कर सकते हैं। Select ward no, physically disable no, BHU employ ward, यदि आपका माता और पिता BHU में काम कर रहे हैं तो आप एस कर सकते हैं, नहीं तो नो कीजिएगा। इतना करने के बाद ये सब हो गया। एड्रेस लाइन पे मैं अपना एड्रेस रखता हूँ, स्टेट सेलेक्ट कीजिएगा आप अपना, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट। इतना करने के बाद मोबाइल नंबर आप अपना गार्जियन का दे सकते हैं। अब यहाँ पे image upload candidate photos, upload candidate signature और अपलोड पेरेंट सिग्नेचर अपलोड करना पड़ेगा हम लोगों को। BHU application photo resizer, यहाँ पे टेक्स्ट बुक में हम लोग जा सकते हैं। यहाँ पे जाने के बाद हम लोगों को कोई अपलोड, सपोज एक फ़ोटो अपलोड करते हैं ये वाला, और इसका जो हाइट विड्थ है जो हम लोगों को सेंड सेव करना पड़ेगा पिक्सल पे 200 सेंटीमीटर 5, यहाँ पे मैक्सिमम साइज में देता हूँ 100 और मिनिमम साइज वही रहेगा। डाउनलोड करने के बाद हम लोग यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पे जाके हम लोग डाउनलोड में करेंगे और अपलोड करेंगे। अपलोड होने के बाद देखते जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हम लोगों का सब कुछ अपलोड हो चुका है। इतना होने के बाद सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। सेव एंड कंटिन्यू करने के बाद हम लोगों का एप्लीकेशन फॉर्म आ चुका है। अब आइकन फॉर्म देगा, मतलब ऊपर दिया गया डिटेल सारा करने करेक्ट है, वो हम लोग कंफर्म करके कंफर्म एंड सबमिट में क्लिक करेंगे। बैक टू माई एप्लीकेशन. अब यहाँ पे हम लोग मेक पेमेंट, यदि आप जनरल कैटेगरी के हैं तो आपका पेमेंट लगेगा 750 अलॉन्ग विथ जीएसटी चार्जेस, और यदि आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो 500 आपका पेमेंट लगेगा। मैं सेलेक्ट पेमेंट मैं डेबिट कार्ड चूज करता हूँ। यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट करने के बाद मेरा फॉर्म, आप एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे कि हम दिखाते हैं आप आपको, आपको पेमेंट करने के बाद यहाँ मेरा पेमेंट स्टेटस सब कुछ हो चुका है। पेमेंट स्टेटस में क्लिक करने के बाद यहाँ पे मेरा पेमेंट आईडी और application ID, application for school 11 यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग। एप्लीकेशन फॉर्म का पेमेंट रिसिप्ट आ चुका है अलॉन्ग विथ your application. सो आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.